ये आम मेरे हैं। मैं तो तब से इस आम के पेड़ को पानी दे रही हूँ जब से ये पेड़ बहुत छोटा सा था।
ये पेड़ भी मेरा है और ये सारे आम भी मेरे हैं। मैं देखता हूँ तुम कैसे इस पेड़ से आम तोड़ती हो।
इस बार हार मैं भी नहीं मानूंगी। मैं अपने पेड़ के आम तुम्हें नहीं दूंगी। इस बात पर कौवा चिड़िया को मारना शुरू कर देता है। शोर सुनकर वहाँ तोता और कबूतर भी आ जाते हैं।
अरे चिड़िया और कौवे, क्या हुआ? किस बात पर लड़ाई कर रहे हो?
कबूतर भैया, मैंने इस पेड़ को पानी दिया, इसकी रक्षा की और अब आम खाने का समय आया तो ये कौवा इस पेड़ का मालिक बन बैठा है और मुझे आम खाने ही नहीं दे रहा।
तुम दोनों देख सकते हो, ये पेड़ मेरे घर के ज्यादा पास है, इसलिए ये पेड़ मेरा हुआ।
ऐसे लड़ने का कोई फायदा नहीं है। आप ऐसा करें कि इस पेड़ के आम आधे आधे कर लें और दोनों बांट कर खा लें।
मुझे स्वीकार है, परंतु तोते और कबूतर भैया, आप खुद ही हम दोनों में आम तोड़कर बांट दें। ये दुष्ट कौवा तो मुझे एक आम भी नहीं देना चाहता।
अब तो आसमान पर गहरे बादल हैं और बारिश शुरू होने ही वाली है। हम ऐसा करते हैं, कल ये आम तोड़कर आप दोनों में बांट देंगे।
बड़े बड़े और पके हुए आम मैं लूंगा। अभी तो मैंने अपनी पत्नी को नहीं बताया, अगर बता दूंगा तो वो इस चिड़िया को मार मार कर भगा देगी।
मौसम तो पहले से ही खराब था, फिर बादल जोर से गरजता है और बारिश शुरू हो जाती है। फिर वो सब अपने अपने घरों को चले जाते हैं। तोता और कबूतर एक ही घर में रहते थे। वो जब अपने घर आते हैं तो ये देख रोने लग जाते हैं कि उनका घर तो बारिश से पूरी तरह टूट चुका है।
हमारा घर टूट गया है, अब ऐसी बारिश में हम कहाँ जाएंगे?
तोते भैया चुप कर जाओ, हम ये बारिशों के दिन चिड़िया के घर चले जाते हैं और जब बारिशें खत्म होंगी तो अपने लिए नया घर बना लेंगे।
फिर तोता और कबूतर चिड़िया के घर जाते हैं।
चिड़िया चिड़िया, हमारा घर टूट गया, क्या आप इस बारिश में हमें अपने घर में रख लोगी?
घर तो ज्यादा पुराना ना था, परंतु ना जाने क्या हुआ, हमारा घर तो पूरा ही टूट गया।
आप मेरे दोस्त हैं, आप जब तक चाहें मेरे घर में रह सकते हैं। आप इस घर को अपना ही समझें। ये सुनकर तोता और कबूतर खुश हो जाते हैं।
मैंने तुम्हें आम लेने भेजा था और तुम खाली ही लौट आए, आम क्यों नहीं लाए? उस चिड़िया ने लड़ाई शुरू कर दी थी। वो कह रही थी कि आम का पेड़ उसका है।
और तुम मान के डर गए क्या उस कमजोर चिड़िया से?
मैंने दो चार लगा दी थी उस चिड़िया के, फिर वहाँ तोता और कबूतर आ गए और उन्होंने वो पेड़ हम दोनों में आधा आधा बांट दिया। अब कल वो आम तोड़कर तोता और कबूतर हम दोनों में बांट देंगे।
तोता और कबूतर मामे लगते हैं हमारा फैसला करने वाले। मैं नहीं मानती, मैं तो चिड़िया को एक आम भी नहीं दूंगी।
तो फिर रात होने का इंतजार करो, जैसे ही रात होगी हम वो सारे आम तोड़कर अपने घर में छुपा लेंगे और फिर सुबह चिड़िया खाएगी हमारी फेंकी हुई गुठलियाँ।
एक भी आम नहीं छोड़ना पेड़ पर, सभी तोड़ लेंगे हम। बारिश तेज थी, सभी पक्षी अपने अपने घर में छुपे हुए थे। रात भी हो जाती है। कालू और गोरी आम तोड़ने घर से निकलते हैं।
मैं आम तोड़कर नीचे रखती हूँ और कालू जी तुम ये आम अपने घर ले जाकर रखो।
फिर वो चोरी करना शुरू करते हैं। तोते और कबूतर भैया, ये कौवा और कौवी के पड़ोस में रहना तो बहुत बुरा है। कभी किसी बात पर लड़ाई तो कभी किसी बात पर लड़ाई।
अब सुबह जैसे ही बारिश रुकेगी हम वो सारे आम तोड़कर बांट लेंगे।
चिड़िया, अब बारिशों के बाद हम आपका घर भी अपने पास में ही बना लेंगे। फिर देखेंगे ये कौवा और कौवी आपसे कैसे लड़ाई करते हैं। वो ऐसे बातें कर रहे थे। वो क्या जानते थे कि उन दुष्ट कौवों ने तो सारे ही आम तोड़ लिए हैं और पेड़ तो खाली कर दिया है।
कालू जी, अब तो पूरा महीना आम खाएंगे हम दोनों। हम अपने घर के दरवाजे की कुंडी लगा लेंगे और अगर कल चिड़िया, कबूतर और तोता आए तो दरवाजा ही नहीं खोलेंगे।
फिर वो बातें करते करते सो जाते हैं। कौवों का घर तो पहले से ही कमजोर था। ज्यादा आम रखने से उनके घर का एक हिस्सा टूट जाता है और सारे के सारे आम बारिश के पानी में बह जाते हैं। कौवे और कौवी को पता ही नहीं चलता, वो तो खराटे ले रहे थे। सुबह हो जाती है, बारिश भी रुक जाती है। चिड़िया जैसे ही अपने घर से निकलती है तो उसे जमीन पर हर तरफ आम ही आम नजर आते हैं। वो कबूतर और तोते को भी आवाज देती है,
ये आम कैसे टूट गए? बारिश तो थी परंतु हवा तो इतनी तेज ना थी कि सारे ही आम टूट जाते।
फिर चिड़िया की नजर सामने कौवे के घर पर जाती है। कबूतर और तोते, वो देखें, कौवे का घर भी टूटा हुआ है। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये आम कौवे और कौवी ने तोड़कर अपने घर में रख लिए थे और ज्यादा बोझ से उनका घर टूट गया और आम नीचे गिर गए।
अब जल्दी से हम अपनी जरूरत के अनुसार कुछ आम अपने घर में रख लेते हैं।
इससे पहले कि कौवा और कौवी उठें और फिर से लड़ाई शुरू कर दें, फिर वो कुछ आम उठा लेते हैं और बाकी के आम दूसरे पक्षी उठा ले जाते हैं। कौवी की आंख भी खुल जाती है।
कालू जी उठो, कालू जी हमारे आम भी गए और घर भी टूट गया। मैंने तुमसे कहा भी था कि आधे आम तोड़ लेते हैं, तुम भी कौन सा मेरी बात मानती हो। चलो अब जल्दी से आम उठा लें।
वो जैसे ही घर से बाहर निकलते हैं, वहाँ तो एक भी आम ना था। कुछ आम चिड़िया ने और बाकी के आम दूसरे पक्षियों ने उठा लिए थे।
ये आम तो पक्षी उठा ले गए हैं, अब हम तो भूखे ही रहेंगे।
चिड़िया, कबूतर और तोता भी अपने घर के सामने बैठे आम खा रहे थे।
कालू, ओए कालू, अगर आम खाने हैं तो आ जाओ और अपना घर भी बना लो, बारिश फिर से आने वाली है।
इस बड़ी चोंच वाले तोते को तो मैं देख लूंगी।
कालू जी, मुझे तो भूख ज्यादा लगी हुई है। भूख तो मुझे भी लगी हुई है, चलो कहीं पहाड़ों पर जाकर देखते हैं, अगर कुछ खाने को मिल जाए तो।
फिर वो पहाड़ों पर जाते हैं, परंतु वहाँ तो कुछ भी नहीं था। सारा भोजन पक्षियों ने उठा लिया था और बाकी सारे जंगल में बारिश का पानी ही पानी था। फिर वो दोनों रोते हुए चिड़िया के पास आते हैं।
चिड़िया, हमें माफ कर दो, हम फिर कभी आपसे लड़ाई नहीं करेंगे। आप प्लीज हमें कुछ खाने को दे दें। अगर कल रात सारे आम चोरी ना करते तो ना ही तुम्हारा घर टूटता और ना ही तुम भूखे मरते।
ये आप दो आम ले जाएं, हमारे पास भी कुछ ही आम हैं जो हमने जमीन से उठाए थे, बाकी आम तो दूसरे पक्षी ले गए। फिर कौवा और कौवी दो आम लेकर वहां से चले जाते हैं।
कालू जी, अब घर भी टूट गया है, अगर बारिश फिर से आ गई तो हम कहाँ जाएंगे? तुम चिंता ना करो, जब बारिशें रुकेंगी तो हम नया घर बना लेंगे या फिर मेरे मामा जी के पास चले जाएंगे।
रात भी हो जाती है। चिड़िया, कबूतर और तोता सो जाते हैं। कौवा कौवी से कहता है,
गोरी, अब कल फिर भोजन की चिंता होगी, क्यों ना आज हम चिड़िया के घर में जो आम पड़े हैं वही चुरा लें, ऐसे दो चार दिन तो गुजर जाएंगे। रात अंधेरी है और कोई देखेगा भी नहीं।
फिर वो दोनों अपना मुंह छुपा लेते हैं और खिड़की में से चिड़िया के घर के अंदर चले जाते हैं। वो आम उठा रहे थे कि एक आम कबूतर के ऊपर गिर जाता है।
चोर चोर चोर।
वो सब जाग जाते हैं और कबूतर पास में से बड़ी लाठी उठाकर उन्हें मारना शुरू कर देता है। तोता भी उनकी खूब पिटाई करता है।
कौन हो तुम चोर कहीं के? जरा अपना चेहरा तो दिखाओ।
फिर वो अपना नकाब उतारते हैं।
बस एक बार माफ कर दें, हम वादा करते हैं हम कल ये जंगल छोड़कर कहीं दूर चले जाएंगे।
ये कभी नहीं सुधरेंगे। ऐसा कहते हुए वो सब हंसने लग जाते हैं।
इस कहानी के पिछले भाग में आपने देखा कि कैसे पारो चिड़िया मर गई और फिर उसका बेटा रोता रहा और फिर रानो चिड़िया अपना घर छोड़कर अपनी बेटी मीना को लेकर उसके पास आ गई। गोरी जो उस मरी हुई चिड़िया के घोंसले पर कब्जा करना चाहती थी, ऐसा कर तो ना सकी, लेकिन वो रानो चिड़िया पर बहुत गुस्सा थी।
जितनी भी रक्षा कर लो इस पराई संतान की, ये कभी तुम्हारी अपनी नहीं बन सकती।
गोरी, बारिश बहुत तेज है और मेरा छोटू अभी बहुत छोटा है। मैं तुम्हारे मुंह लगकर अपना समय जाया नहीं कर सकती। तुम यहाँ से जा सकती हो। और फिर गोरी कौवी गुस्से में वहाँ से चली जाती है। मीना, मेरी बेटी, तुम ठीक हो ना?
हाँ मम्मा, आप मेरी चिंता छोड़े, कहीं छोटू भाई को ठंड न लग जाए। लेकिन माँ, आपको भी तो ठंड लग रही होगी।
मेरे बच्चों, मुझे अब केवल तुम्हारी चिंता है। एक माँ की अपनी जिंदगी कब होती है? वो तो अपने बच्चों में खुद को देखती है। अगर उसके बच्चों को कोई दुख हो तो माँ ये कभी नहीं देख सकती। और फिर रानो चिड़िया सारा दिन छोटू को अपने पंखों में छुपाए रखती है। शाम हो जाती है, लेकिन बारिश थी कि रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी।
माँ, छोटू भाई को भूख लगी होगी। माँ, जब आप भोजन लेने जाती थी तो मैं रोज उड़ना सीखती थी। माँ, मैं अब अच्छे से उड़ सकती हूँ। मैं भाई के लिए भोजन लेकर आती हूँ।
मुझे गर्व है अपनी बेटी पर कि वो भी अपनी माँ की तरह एक नरम और प्यार वाला मन रखती है। जाओ बेटा, तुम कर लोगी। और फिर मीना चिड़िया अपने छोटे भाई के लिए भोजन की खोज में निकल जाती है। बारिश बहुत तेज थी, लेकिन मीना ने तो उड़ना नया नया ही सीखा था, इसलिए वो तो कुछ ज्यादा ही उत्साह से उड़ रही थी। आखिर उसे कुछ दाने चावलों के मिल जाते हैं।
ये दाने तो बहुत थोड़े से हैं, अगर मैं ना भी खाऊं तो मैं रात गुजार लूंगी। मैं इन्हें मम्मा और भाई के लिए ले जाती हूँ।
अब बारिश रुक जाती है। मीना चिड़िया बहुत खुश होती है और वो चंद दाने चावलों के लेकर वापस अपने घर लौटती है। मीना चिड़िया बहुत ज्यादा खुश थी क्योंकि आज पहली बार उसने अकेले उड़ान ली थी और वो भी तेज बारिश में। मीना, क्या तुमने कुछ खाया है?
हाँ मम्मा, मैंने तो वही कुछ दाने खा लिए थे।
मीना चिड़िया अपनी माँ से ऐसे झूठ ही कह देती है, लेकिन वो तो भूखी थी।
भाई, तुम ये चावलों के दाने खा लो।
और फिर कुछ दाने छोटू और कुछ दाने रानो चिड़िया खा लेती है। आसमान से बादल हटके थे और फिर रात हो जाती है और वो सब सो जाते हैं। सुबह बहुत रोशन थी। मीना चिड़िया उठ जाती है, लेकिन छोटू अभी सोया हुआ ही था।
माँ, आज से भाई के लिए और आपके लिए भोजन मैं ही लाया करूँगी।
लेकिन रानो चिड़िया कुछ बोल नहीं रही थी। वो तो बस अपनी बेटी की तरफ देखी जा रही थी, क्योंकि उसे तेज बुखार हो गया था और उसकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई थी।
मम्मा, आप कुछ बोल क्यों नहीं रही हो?
मीना मेरी बेटी, तुम भी अभी इतनी बड़ी तो नहीं हो, लेकिन मैं तुम्हें एक बड़ी जिम्मेदारी दे रही हूँ। अपने भाई का ख्याल रखना, इसकी रक्षा करना। शायद मेरा समय आ गया है, मेरी सांसें रुक रही हैं। मम्मा, आपको कुछ नहीं होगा। मीना मेरी बेटी, मैंने अपनी सारी ज़िंदगी दूसरों की मदद में गुजारी है। जो तुमने मुझसे सीखा ये सब अपने भाई को सिखा देना। और फिर ऐसा कहते हुए रानो चिड़िया मर जाती है। रानो की बेटी मीना बहुत ज्यादा रोती है। उसकी रोने की आवाज सुनकर छोटू भी उठ जाता है।
मीना दीदी, क्या हुआ? तुम क्यों रो रही हो?
छोटू भाई, मम्मा मर गई, मम्मा मर गई, हमें अकेले छोड़कर मम्मा चली गई। ये सुनकर छोटू भी रोने लग जाता है।
पहले मेरी मम्मा मर गई और फिर भगवान ने मुझे फिर से मम्मा दी और फिर वो भी ले ली। मैं तो अपनी असल मम्मा को भूल गया था। जो खुशियाँ मुझे मेरी इस मम्मा ने दी, इन्होंने मेरे सारे दुख भुला दिए थे और अब ये मम्मा भी चली गई। चुप कर जाओ मेरे भाई, चुप कर जाओ। हमें वास्तविकता को मानना होगा। अब हमें एक दूसरे का सहयोग बनना होगा। मैंने मम्मा से वादा किया है कि मैं कभी तुम्हें रोने नहीं दूंगी। तुम्हें भूख लगी होगी, मैं तुम्हारे लिए भोजन लेकर आती हूँ।
और फिर ऐसे ही समय गुजरता गया और मीना चिड़िया ने अपने भाई छोटू को सब सिखा दिया था। वो अब अच्छे से उड़ सकता था। वो अपनी दीदी से सारे काम सीख जाता है और समय ने उसे सब भुला दिया था कि कैसे उसकी माँ पारो चिड़िया मरी और फिर रानो चिड़िया ने उसकी रक्षा की। वो सब भूल गया था। एक दिन उसकी दीदी मीना चिड़िया भोजन की खोज में गई हुई थी और छोटू घोंसले में ही बैठा था कि वहाँ गोरी कौवी आ जाती है। तुम्हारा नाम ही छोटू है, लेकिन अब तुम बड़े हो गए हो। मैं तुम्हें कुछ बताने आई हूँ। आंटी, क्या बताने आई हैं आप मुझे? यही कि ये जो मीना है ना, तुम्हारी असल बहन नहीं है। तुम्हारी माँ तो मर गई थी जब तुम बहुत छोटे थे और फिर इस मीना की माँ ने तुम्हारे घर पर कब्जा कर लिया, अपनी बेटी को लेकर आ गई तुम्हारे घोंसले में। जब वो मरी तो अपनी बेटी से बोल रही थी कि ये घोंसला ना छोड़ना,
और जब छोटू बड़ा हो जाए तो उसे यहाँ से निकाल देना। गोरी आंटी, क्या सच में मीना मेरी असल बहन नहीं है? तो क्या मैं झूठ बोल रही हूँ? अगर विश्वास ना आए पूछ लेना तुम जब मीना आए तो।
ऐसा कहते हुए गोरी कव्वी वहाँ से चली जाती है और फिर शाम हो जाती है। मीना चिड़िया भी घर वापस लौट आती है। छोटू, देखो आज मैं तुम्हारे लिए चनों के दाने लाई हूँ, तुम्हें बहुत पसंद है ना चनों के दाने? लेकिन छोटू कुछ खोया खोया सा था और वो मीना से कहता है,
मीना, क्या तुम मेरी असल बहन नहीं हो?
ऐसा सुनकर मीना बहुत हैरान होती है। भाई, तुम्हें ये कैसे लगा? क्या कभी कोई कमी देखी है मेरे प्यार में?
लेकिन मैं ये जानना चाहता हूँ, और क्या ये घर भी मेरी मम्मा का ही है ना? तुम और तुम्हारी मम्मा कहीं और से आई थी यहाँ।
ये सब सुनकर मीना रोने लग जाती है। हाँ भाई, मैं तुम्हारी असल बहन नहीं हूँ और ये घर तुम्हारी मम्मा ने ही बनाया था।
तो फिर आपने क्यों ये बात छुपाई मुझसे? हम कब से साथ रहते हैं, लेकिन आपने कभी इस बात का जिक्र नहीं किया मुझसे।
इसलिए कि मैंने कभी ये समझा ही नहीं कि तुम मेरे असल भाई नहीं हो।
लेकिन सच्चाई को जानना मेरा हक है।
और फिर ऐसा कहते हुए छोटू वो चनों के दाने खा लेता है और फिर रात हो जाती है और वो दोनों सो जाते हैं। सुबह होते ही मीना उठ जाती है। छोटू उठो, आज भोजन लेने थोड़ा दूर जाना है, तुम भी चलो मेरे साथ।
आप जाएं, मुझे अभी सोना है।
अच्छा तो सो जाओ, मैं ले आऊंगी भोजन तुम्हारे लिए, लेकिन कहीं दूर ना जाना। और फिर ऐसा कहते हुए मीना वहाँ से चली जाती है। जैसे ही मीना वहाँ से जाती है, गोरी कव्वी फिर से आ जाती है।
छोटू, पूछ लिया मीना से, जो मैंने कहा वो सच ही है ना? गोरी आंटी, आप सच ही कह रही थी, मुझे मीना बहन ने सब बता दिया है।
मुझे सहानुभूति है तुमसे,
एक मशवरा दे रही हूँ, आगे तुम्हारी इच्छा। आज तुम अकेले हो, कल तुम्हारी शादी भी होनी है। ये घोंसला तो इतना बड़ा है नहीं, अब तुम बड़े हो गए हो और खुद से अपने काम कर सकते हो। निकालो उस मीना को यहाँ से और खुद से जीना सीखो। लेकिन दीदी कहाँ जाएगी? कहीं भी जाए तुम्हें इससे क्या? आखिर तुम्हारा भी अपना परिवार होगा, पत्नी होगी, बच्चे होंगे जो तुम्हारे अपने होंगे। ये तो ठहरी पराई।
ऐसे गोरी कव्वी छोटू को मीना के बारे में उल्टी सीधी बातें करते हुए वहां से चली जाती है। लेकिन छोटू तो पूरी तरह गोरी की बातों में आ गया था।
गोरी आंटी कह तो ठीक ही रही हैं, अगर ये घोंसला मेरी मम्मा का है तो फिर मीना बहन को हमेशा तो नहीं रख सकता मैं अपने साथ। अब मैं भी बड़ा हो गया हूँ।
वो ऐसे सोच ही रहा था कि मीना भी लौट आती है। भाई, आज तो मुझे घर के पास ही भोजन मिल गया, दूर जाना ही नहीं पड़ा।
लेकिन मैं अपना भोजन खुद से ले आऊंगा। और अब मीना, हम बड़े हो गए हैं, तुम अपना घोंसला अलग से बना लो। ये घोंसला तो मेरी मम्मा का है, नहीं तो मैं ही चला जाता हूँ यहाँ से।
ऐसा सुनकर मीना तो मर ही जाती है। भाई, ये तुम क्या कह रहे हो?
मैं जो कह रहा हूँ ठीक ही तो कह रहा हूँ। गोरी आंटी ने मुझे बताया है कि ये घोंसला मेरी मम्मा का है।
बस ऐसा सुनना था कि मीना तो जोर जोर से रोने लग जाती है।
भाई, मुझे आपसे कभी भी ये उम्मीद ना थी कि कभी तुम मुझे इस घोंसले से भी निकालोगे। पास में ही बैठा कबूतर ये सब सुन रहा था। वो तुरंत छोटू और मीना के पास आता है।
मैं तुम्हारी मम्मा का अच्छा दोस्त था छोटू। जब तुम्हारी मम्मा मरी तो तब भी मैं उसके साथ ही था। अगर गोरी तुम्हें ये सब बता गई है कि ये घोंसला तुम्हारी मम्मा का है और मीना को निकाल दो यहाँ से, तो फिर कुछ मैं भी तुम्हें बताना चाहूँगा। जब तुम्हारी मम्मा मरी तो तुम बहुत छोटे थे, तुम बहुत रो रहे थे, लेकिन कोई भी तुम्हारे पास आने को तैयार ना था। मैं भी तुम्हें रोता छोड़कर चला गया था और फिर इस मीना की मम्मा अपना घर छोड़कर तुम्हारे पास आ गई। उसने अपनी बेटी से बढ़कर तुम्हारी रक्षा की। और ये भी जान लो कि मीना की माँ रानो चिड़िया ठंड लगने से मर गई थी, क्योंकि वो सारा दिन तुम्हें अपने पंखों में लिए बैठी रही थी। क्या और कुछ जानना चाहोगे तुम?
ये सब सुनकर छोटू अपनी बहन के गले लग जाता है।
दीदी, मुझे माफ कर दो, मैं गोरी आंटी की बातों में आ गया था। अब हम कभी भी नहीं लड़ेंगे और हमेशा एक साथ ही रहेंगे।
चुप कर जाओ छोटू, मैंने वादा किया था मम्मा से कि कभी तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं आने दूंगी। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि किसी की बातों में आकर अपने प्यार भरे रिश्तों को कमजोर ना करो।